Live foundation batches StudyIQ IAS Hindi के द्वारा लॉन्च किए गए हैं, जिनमें अब हम पांचवा बैच आपके समक्ष लेकर के आए हैं। पांचवा बैच जो है ये बैच नंबर फाइव है, आप देख सकते हैं बैच नंबर फाइव, और इसमें 11 मई से कक्षाएं शुरू हो रही हैं। सबसे बड़ी और अहम बात यह है कि इस कक्षा का प्रारंभ मेरे द्वारा किया जाएगा, जिसमें आप आधुनिक भारत से पढ़ना शुरू करेंगे, आधुनिक भारत का इतिहास। तो इस कोर्स में एडमिशन आप सब लोग ज़रूर लें। जिन्होंने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है वो इस बैच में ज़रूर एडमिशन लें, क्योंकि ये बैच मेरे द्वारा शुरू किया जाने वाला है। आपका इतिहास से शुरुआत होगी इसमें। शानदार तरीके से आप लोगों को मैं आधुनिक भारत के इतिहास और इतिहास के दूसरे हिस्से जो हैं वो बताने का प्रयास करूंगा। ये हमारी बहुत ही एक्सपीरियंस टीम है जो कि अमृतसर के दिशा निर्देशन में आपको ये प्रोग्राम डिज़ाइन करके आप तक पहुंचाती है। तो लाइव फाउंडेशन बैच से जुड़ना बिल्कुल ना भूलिए। लाइव फाउंडेशन बैच फाइव में एडमिशन लेने के लिए आप स्टडी आई क्यू, स्टडी आई क्यू, ये जो स्टडी आई क्यू है इसकी वेबसाइट पे जा सकते हैं, ठीक है, स्टडी आई क्यू डॉट कॉम, या फिर इसका जो एप्लीकेशन है वो आप डाउनलोड करके वहाँ से लाइव UPSC हिंदी इस पे जाएंगे और वहाँ पे कोर्स सर्च कर लेंगे, आपको आराम से बैच फाइव वहाँ पर मिल जाएगा। बैच फाइव में जब आप एडमिशन लेंगे तो एडमिशन लेने में कूपन कोड अप्लाई करने की जहाँ पर जगह आएगी वहाँ पर ऑलरेडी दो तीन कूपन दिए होंगे, उसको अप्लाई ना करके आप इसे अप्लाई करिएगा, क्योंकि उसे अप्लाई करेंगे तो आपका कोर्स जो है वो अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का नहीं बल्कि बीस हज़ार समथिंग का पड़ेगा। अगर आप विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको ये बैच अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का पड़ जाएगा, जिसमें तमाम सारे ऑनलाइन फीचर्स और जो स्टडी फीचर्स हैं वो आप लोगों को मिल जाएंगे। एडमिशन लेने से पहले उसमें पीडीएफ है, उस पीडीएफ को डाउनलोड करके ज़रूर पढ़ लीजिएगा, किन किन फीचर्स के साथ, किन किन स्ट्रेटजीज के साथ, यहाँ तक कि उसमें शेड्यूल तक दिया हुआ है कि कब से कब तक आ, वो ब्रोशर दिया हुआ है, उस ब्रोशर में सारे शेड्यूल लिखे हैं कि हिस्ट्री, उसके बाद कौन सी क्लास, उसके बाद कौन सी क्लास, उसके बाद कौन सी क्लास और कब तक चलेगी, ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। तेरह महीने का ये ऑनलाइन कोर्स है जिसमें एक हज़ार घंटे से अधिक की कक्षाएं आप लोगों को अवेलेबल हैं। साथ ही साथ हस्तलिखित नोट्स और मेंटरशिप प्रोग्राम, ग्रुप मेंटरशिप, ठीक है, इस तरीके की अद्वितीय सुविधाओं के साथ ये बैच आप लोगों को मिल रहा है। आज हम श्रृंखला के बावनवें भाग में हैं, आधुनिक भारत का इतिहास स्पेक्ट्रम बुक की सहायता से और तमाम सारे दूसरे अध्ययन के स्रोतों से आप लोगों के समक्ष हम प्रस्तुत कर रहे हैं। इस कड़ी में हम लगातार आगे बढ़ते हुए चले जा रहे हैं और आगे बढ़ते हुए हमने इसमें बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर डिस्कशन किया है। तो उस डिस्कशन में हम लोगों को मालूम है कि अब हमारी जो स्टडी है वो पहुंच चुकी है।
उग्र राष्ट्रवाद की ओर तक, यानी उदारवादी जो आंदोलन है वहां तक हम लोगों ने पढ़ा हुआ है। इस लेक्चर की पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी और ये पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ेगी। इस टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ करके आप आसानी से इसको प्राप्त कर सकते हैं, तो निश्चित तौर पर आप इसे प्राप्त कर लीजिएगा। स्वतंत्रता संघर्ष के आरंभ की हम चर्चा कर रहे हैं। आपको बता दें कि रैपिड रिवीजन प्रोग्राम लगातार हमारा चल रहा है और इस रैपिड रिवीजन प्रोग्राम में आप जो भी दुनिया भर की करंट अफेयर्स के अलावा सब्जेक्ट वाइज जो इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं जो 2023 प्रीलिम्स में आ सकते हैं उसको रिवीजन कराया जा रहा है। तो आप इस श्रृंखला से जरूर जरूर जुड़िए। दोपहर 11 बजे से 1 बजे तक ये श्रृंखला लगातार आपके समक्ष चलती है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और इसमें हम आज उग्र राष्ट्रवाद के बारे में पढ़ेंगे। आप सब लोगों को मालूम है कि हम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को पढ़ रहे हैं। किसको पढ़ रहे हैं? भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को जब हम पढ़ रहे हैं तो इसमें हम क्या पढ़ रहे हैं? उग्र राष्ट्रवाद, उग्र राष्ट्रवाद। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में हम क्या पढ़ रहे हैं? उग्र राष्ट्रवाद के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। अगर हम उग्र राष्ट्रवाद को देखेंगे तो ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का द्वितीय चरण है, द्वितीय चरण। और आप सब लोगों को मालूम है, आप इसे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का चरण कह लीजिए या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चरण कह लीजिए, एक ही बात है, जो कि 1905 से लेकर के 1919 तक रहेगा। आपके बुक में हो सकता है कि हेडिंग 1918 तक पड़ी है, पर इसको हम लोग 1919 तक लेकर के चल सकते हैं। प्रारंभिक वर्षों की अगर हम नेतृत्व की बात करते हैं कांग्रेस के या फिर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के, तो ये जो समय है ये आपका प्रारंभिक जो समय था, मैंने आप लोगों को बताया है कि प्रारंभिक समय अठारह से लेकर के 1905 तक का रहा है। और ये किनका रहा है? उदारवादियों का, उदारवादी। और इसके ऊपर हमने दो दिन अच्छे से चर्चा करी है, I hope कि आपने उसको अच्छे से पढ़ा होगा। उदारवादियों के हाथ में ये पूरा का पूरा इस समय की बागडोर थी। उन्होंने अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए संवैधानिक मार्ग चुने थे, अनुनय विनय के मार्ग चुने थे, सरकार के साथ लेकर के अपनी बातों को मनवाने का रास्ता चुना था। लेकिन आपको मैं बता दूं कि इसी समय यानी कि अठारह से 1905 के समय कुछ ऐसी घटनाएं भी घटित होती चली गई कि आगे चल करके इस राष्ट्रीय आंदोलन से जो युवा जुड़े, साथ ही साथ इस कांग्रेस में जो युवा जुड़े, उन सब लोगों ने, उन सब लोगों के अंदर एक नई कह सकते हैं ऊर्जा और साथ ही साथ सरकार की असफलता और नए मार्ग को खोजने की प्रवृत्ति जो है वो जाग उठी। पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वतंत्रता, इसकी मांग अब उनके अंदर तेजी से आ चुकी थी। संवैधानिक मार्ग की प्राप्ति।
के पीछे उनका बिल्कुल भी विश्वास नहीं रहा कि मतलब संवैधानिक मार्ग से हम अपनी स्वतंत्रता की प्राप्ति कर सकेंगे, ऐसा विश्वास इस चरण के लोगों को, उग्र राष्ट्रवाद के लोगों को बिल्कुल भी नहीं रहा। उग्र राष्ट्रवाद यानी अल्ट्रा नेशनलिज्म इसको कहा जाता है, ठीक है। तो इन सबसे अगर हम देखें तो इनका पिछले जो उदारवादी हैं, जो लिबरल्स हैं, उनसे कोई खास लेना देना नहीं रहा। इसके अलावा कुछ ऐसी घटनाएं घटित हुई जिनसे जो नवयुवक थे उनके विचारों में, उनके दृष्टिकोण में, उनके आ, सोचने में, मनोवृत्ति में एक क्रांतिकारी परिवर्तन आया। अनुनय विनय से उनका विश्वास बिल्कुल उठ गया और यही कारण हुआ कि आगे जो है उग्र राष्ट्रवाद का जन्म हुआ। अब उग्र राष्ट्रवाद भी जो है वो दो भागों में है, ये हमको समझना है। उग्र राष्ट्रवाद जो है वो भी दो भागों में है। एक को तो हम उग्र राष्ट्रवाद कह सकते हैं, यानी एक को तो हम साधारण तौर से उग्र राष्ट्रवाद या उग्रपंथी कह सकते हैं, राष्ट्रवादी। और इन्हीं उग्रवादियों में एक और दल था, इन्हीं उग्र राष्ट्रवादियों में एक और दल था जिनको हम क्रांतिकारी कह सकते थे, क्रांतिकारी। दोनों में सूक्ष्म अंतर है, ज्यादा बड़ा अंतर नहीं है। उग्र राष्ट्रवादी, उदारवादी जो लोग हैं वो सरकार के साथ कानूनी तौर तरीके से, संवैधानिक तौर तरीके से स्वाधीनता की ओर अपने आप को बढ़ाना चाहते हैं। ये कहते हैं कि हम विनयपूर्वक नहीं मांगेंगे, हम हक के साथ मांगेंगे, हमारा अधिकार है, मुझे चाहिए, मैं लूंगा, मैं तुमसे मांग नहीं रहा हूं। यह विचार उग्र राष्ट्रवाद के अंदर है। क्रांतिकारी विचारधारा के जो लोग हैं इनके अंदर तेजी से स्वतंत्रता की भावना जैसे इनके अंदर है वैसे इनके अंदर भी है, लेकिन ये मर मिटने तक के लिए तैयार हैं, नेक्स्ट लेवल तक जाकर के अपनी चीजों को मानने और मनवाने के लिए राजी हैं ये। तो इन दोनों में ही कॉमनली देश प्रेम, राष्ट्रवादिता, ये सब तेजी से आ रही है। विदेशी शासन के प्रति घृणा, स्वतंत्रता की तीव्र इच्छा, ये उग्र स्वभाव की नीति को मानने वाले लोग थे और उग्र नीति का प्रयोग ये करना चाहते थे। अब उग्र नीति का प्रयोग का मतलब क्या है? विदेशी वस्तुओं का विरोध, वस्तुओं का विरोध, विदेशी नीतियों का विरोध, नीतियों का विरोध, ये सब चीजें जो हैं आपको इसमें ज्यादा, और ये विदेशी नीति को ही स्वदेशी रूप में लेकर के आना चाहते थे। तो अंतर था, मैंने पिछली बार ही आप लोगों को बताया था। विदेशी शासन का बहिष्कार, शासन का बहिष्कार, स्वदेश या स्वदेशी की जो भावना है उसको डेवलप करना, इन सब चीजों के प्रयोग के अंदर इसको लेकर के आया जाता है। राष्ट्रीय शासन की स्थापना करना, स्वदेशी शासन की स्थापना करना, ये सब चीजें इसमें सम्मिलित है। बाल गंगाधर तिलक जी कहते हैं कि भारत की राजनीतिक मुक्ति ये अनुनय विनय के आधार पर नहीं हो सकती है, इस पर इसकी कल्पना नहीं की जा सकती है। अब हमें ऐसे कथनों का प्रयोग करना होगा जिससे कि प्रत्यक्ष कार्यवाही संभव हो, और बिना प्रत्यक्ष कार्यवाही के राजनीतिक जो हमें अधिकार हैं वो हमें नहीं मिलेंगे। इसका मतलब यह है कि हमें राजनीतिक अधिकारों के लिए लड़ना होगा। लड़ करके, मांग करके काम नहीं चलेगा, अब लड़ करके, छीन करके काम चलेगा। राजनीतिक अधिकारों को हमें समझना होगा और हमें इन सब का करना होगा विरोध, इन सब का बहिष्कार करना होगा। यह है उग्र राष्ट्रवाद या उग्र क्रांतिकारी विचारधारा। तो इनमें में से ये जो विचार आ रहे हैं, ये विचार लाने वाले भी तो कुछ लोग होंगे, इनका भी नेतृत्व करने वाले कुछ लोग होंगे। कौन है इनका नेतृत्व करने वाले लोग? सबसे पहले इन उग्रवादी या उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा वाले, गरमपंथी, उग्रपंथी विचारधारा वाले जो नेता हैं वो कौन है? इनमें से कुछ प्रमुख जो नेता हैं उनके नाम आप जरूर जानते होंगे। कुछ प्रमुख नेता, उनके नाम आप जरूर जानते होंगे, जैसे लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय, इन्होंने पंजाब से लीड किया राष्ट्रवाद को। बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक, इनकी बात कर सकते हैं आप महाराष्ट्र से। और विपिन चंद्रपाल, विपिन चंद्रपाल, ये आपको बंगाल से लीड करते हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा एक नाम आप श्री अरविंद घोष जी का लिख सकते हैं, अरविंद घोष, ये भी गरमपंथी विचारधारा के नेता हैं। तो इन गरमपंथी विचारधारा के नेताओं ने तेजी से अपने विचारों से प्रेरित होते हुए राष्ट्रवाद को जीवित रखते हुए, राष्ट्रवाद में और गति प्रदान करते हुए अनुनय विनय के मार्ग को अस्वीकार किया। और इन सब में टॉप लीडर जो हैं, इन सब में उग्र विचारधारा के मशाल जगाने वाले जो व्यक्ति हैं वो मुख्य रूप से हैं बाल गंगाधर तिलक। इन सब में सबसे तेज, सबसे अद्वितीय रूप से अगर देखा जाए तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा है, एक राष्ट्र की जो तुलना है, तिलक जी ने तिलक जी ने राष्ट्र की तुलना, राष्ट्र की तुलना एक वृक्ष से की है, एक वृक्ष से की है। कैसे की है? जैसे कि मान लेते हैं अगर ये वृक्ष है कोई, ठीक है, ये धरा पर लगा हुआ एक वृक्ष है और इस वृक्ष को उन्होंने राष्ट्र कहा है। ये वृक्ष क्या है? ये वृक्ष है राष्ट्र। ये राष्ट्र नाम का जो वृक्ष है, इसकी जो मूल हैं, इसकी जो जड़ें हैं, मूल और जो तना है, ये मूल और तना जो है ये है स्वराज। यानी राष्ट्र का निर्माण मुख्य रूप से स्वराज से होगा। और इसकी जो शाखाएं हैं, जो आप देख रहे हैं इधर उधर, ठीक है, इसकी जो शाखाएं हैं इधर उधर निकली हुई, ठीक है, ये क्या हैं? ये जो शाखाएं हैं, ये शाखाएं, इसकी शाखाएं स्वदेशी और बहिष्कार हैं। ये स्वदेशी होनी चाहिए और विदेशी बहिष्कार वाली होनी चाहिए, विदेशी बहिष्कार। इस प्रकार की तुलना, इसको आप स्टेटमेंट में लिख लीजिएगा, मैंने डायग्रामेटिक फॉर्म में आपको बता दिया है। तो ये है राष्ट्रवाद तिलक जी के विचारों में। तो ये जो राष्ट्रवाद है, इस राष्ट्रवाद के आने के कुछ कारण भी तो होंगे भाई। क्यों ये उग्र राष्ट्रवाद आया, क्यों जो नरमपंथी विचारधारा थी वो अंत तक नहीं चल पाई? तो हमें समझना होगा उग्र राष्ट्रवाद के उदय के कारण। क्या कारण रहे होंगे उग्रवाद के उदय के? देखिए बहुत सारे कारण हैं और कारणों की पहली पहचान पहले अपनी कमजोरी से हम लोग करेंगे। अरविंद घोष जी ने सबसे पहले तो अपनी कमियों को ही बताया और कहा कि उग्र राष्ट्रवाद के लिए हम स्वयं जिम्मेदार हैं। अरविंद घोष जी कहते हैं कि कांग्रेस जो थी, सबसे पहला कारण है खुद कांग्रेस, और जो कांग्रेस है ये श्रमिक वर्ग की लीडर नहीं है। इसमें जो श्रमिक वर्ग है, श्रमिक वर्ग श्रमिक वर्ग से अटैच्ड नहीं है, श्रमिक वर्ग से दूर है। कांग्रेस जो है वो श्रमिक वर्ग से क्या है? दूर है, श्रमिक वर्ग से दूर। और क्योंकि कांग्रेस श्रमिक वर्ग से दूर है तो अपने आप को राष्ट्रवादी कैसे कह सकती है? यह तो अराष्ट्रवादी हुई, यह अराष्ट्रवादी है।
और जबकि अराष्ट्रवादी है तो फिर सफल कैसे हो सकती है? इसीलिए असफल रही, इसीलिए असफल रही। आप अपने राष्ट्र की तुलना अनुनय विनय से कैसे कर सकते हैं? आप ये कल्पना कैसे कर सकते हैं कि हम उनसे आजादी मांगेंगे और वो हमें आजादी दे देंगे? अगर इतना ही उनके अंदर एथिकल चीजें थीं तो हमारे राष्ट्र को गुलाम बनाते ही क्यों? तो स्वाभाविक सी बात है कि ऐसी चीज नहीं हो सकती। कांग्रेस के जो शासक, कांग्रेस के जो आ, आ, नीति रही है वो शासकों को प्रभावित करने की, प्रसन्न करने की रही है। और इसी प्रसन्न करने की नीति के कारण जब आप किसी की आ, जब आप किसी से अनुनय विनय करते हैं ना अपनी चीजों के लिए, अपनी मांग के लिए, तो सामने वाला आपको समझता है कि अरे ये तो बेवकूफ है, ये तो हमारी कृपा पर है। वो टेकन फॉर ग्रांटेड ग्रांटेड लेता है आपकी डिमांड्स को। और ब्रिटिशर्स ने ऐसा ही किया, अंग्रेजों ने ऐसा ही किया, और वो नजरअंदाज करते रहे, उपेक्षा करते रहे, जबकि उदारवादियों की भी जो मांगे थीं वो राष्ट्रवादी मांगे ही थीं। परंतु राष्ट्रवादी मांगे इस तरह की नहीं हो सकती जिसमें अनुनय विनय, रिक्वेस्ट और ये सब चीजें ही हों। तो एक कारण तो ये है। दूसरा कारण है कुछ अंतरराष्ट्रीय तत्कालीन घटनाएं, अंतरराष्ट्रीय घटनाएं। तो कुछ अंतरराष्ट्रीय घटनाएं ऐसी घटित हुई। कैसी घटनाएं घटित हुई? जैसे कि मिस्र, जैसे कि फारस, जैसे कि टर्की। ये जो राष्ट्र थे इनकी जनता को स्वतंत्रता संग्राम से सफलता मिली थी। जनता को स्वतंत्रता संग्राम से सफलता मिली, लड़ना पड़ा, अनुनय विनय से सफलता नहीं मिली है, प्रेरणा मिली है इस चीज से यहां के राष्ट्रवादी नेताओं को। हमें भी लड़ना होगा। सबसे बड़ी बात, एक छोटा सा अफ्रीकी देश था, देश है इब्सीनिया, सीनिया, इब्सीनिया या अबसीनिया भी इसको कहीं कहीं लिखा रहता है। इस छोटे से अफ्रीकी राष्ट्र ने 1896 में इटली को पराजित कर दिया, इटली को हरा दिया। और इतना ही नहीं, 1905 में जापान ने जापान ने रूस को पराजित किया। अब आप सोचिए कितना बड़ा रूस और कितना छोटा सा जापान। तो ये भीख नहीं मांग रहे हैं, ये राष्ट्रवाद की अनुनय विनय नहीं कर रहे हैं, ये लड़ रहे हैं। इसके अलावा मैजनी, गैरीबॉल्डी, मैजनी, गैरीबॉल्डी, कैवर, ये कुछ ऐसे राष्ट्रवादी नेता हैं, कुछ ऐसे राष्ट्रवादी नेता हैं ये लोग जिन्होंने अपने उग्र राष्ट्रवादी विचारधाराओं धाराओं से और अपने प्रयासों से इटली का एकीकरण कर दिया। इटली का एकीकरण इन्हीं के प्रयासों से हुआ। तो इन सब चीजों से भी कांग्रेस का वो जो दल है वो प्रभावित हुआ और उसे लगा कि हमें भी ये मार्ग अपना लेना चाहिए, क्योंकि हमने पर्याप्त 20 वर्ष का समय दे दिया है अनुनय विनय में, नरमपंथी विचारधाराओं में, तो अब उस मार्ग से हमें थोड़ा हट के काम करना होगा। अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं के साथ साथ कुछ राष्ट्रीय घटनाएं भी घटित हुई। अगले पेज में हम इसको समझेंगे। राष्ट्रीय घटनाएं, कुछ राष्ट्रीय घटनाएं भी घटित हुई जिनसे उग्र राष्ट्रवाद का जन्म हुआ। कुछ ऐसी घटनाएं भी घटित हुई, जैसे ब्रिटिश सरकार जो है वो कांग्रेस की मांगों की लगातार उपेक्षा करती रही। ब्रिटिश सरकार सरकार कांग्रेस की मांगों की मांगों की लगातार उपेक्षा करती रही, लगातार उपेक्षा, मना किया इसने, टालते चले गए, टालते चले गए, 20 वर्ष गुजर गए इसी चक्कर में। किसी तरह थोड़ा दबाव पड़ा तो अठारह सौ बानवे में भारत परिषद अधिनियम आया, भारत परिषद अधिनियम, जिसमें ब्रिटिशर्स ने कहा कि हमने आपकी जो मांगे हैं उसको समझने का प्रयास किया है और उसके अनुरूप अधिनियम बनाया है। इसमें भारतीयों का मांग था कि प्रशासन में भारतीयों का एकीकरण हो, प्रशासन में भारतीयों, या कह सकते हैं प्रशासन में भारतीयकरण होना चाहिए, भारतीयकरण, प्रशासन में भारतीयकरण हो, ये डिमांड थी मुख्य रूप से। लेकिन इस डिमांड को सुई की नोक के बराबर केवल माना गया। जो जनतांत्रिक आधार प्रस्तुत करने की बात यहां के नेताओं ने कही थी उसको ताक पर रखा गया। और आप सब लोगों को मालूम है, इसके बारे में कल हमने चर्चा करी कि कैसे इसका जो प्रसार करने के नाम पर कुछ सदस्यों को बैठाया गया जो कि बिल्कुल भी पर्याप्त नहीं थे, और कैसे आपने देखा कि अठारह सौ बानवे से लेकर के 1909 तक के एक्ट के आने पहले तक कितनी जरा सी मीटिंग्स हुई थी, ऑलमोस्ट एक साल में तेरह मीटिंग। तो ये सब अपर्याप्त था, ये अपर्याप्त अपर्याप्त प्रयास था ये ब्रिटिश सरकार का, दिखावा था ये। और इसी दिखावे के कारण जो स्वयं उदारवादी थे, उदारवादी जो थे वो भी असंतुष्ट थे, तो इनके मन में भी ये विचार आया कि यार इतने दिन से हम साथ दे रहे हैं और अंत में हमको ये मिला। उदारवादी भी असंतुष्ट थे। लाला लाजपत राय जी कहते हैं कि शिकायतें दूर करने और रियायतें पाने के प्रयास में 20 वर्ष से अधिक हम लोगों ने अपना जो है समय खो दिया है और इतने लंबे प्रयत्नों के परिणाम स्वरूप हमें रोटी की बजाय पत्थर मिले हैं। तो अब ये पत्थर लौटाने होंगे। अब ये पत्थर क्या करने होंगे? लौटाने होंगे। भारतीयों के मन में अब इन सब घटनाओं से यह विश्वास पैदा हो गया कि ब्रिटिश सरकार सिर्फ हमारे साथ टाइम पास कर रही है और छल कर रही है। लाला लाजपत राय जी कहते हैं कि भारतीयों को अब भिखारी की भांति नहीं बने रहना चाहिए, भिक्षुक बन करके संतोष नहीं कर लेना चाहिए और ना ही अंग्रेजों की कृपा पाने के लिए उनके सामने गिड़गिड़ाना चाहिए। हमें अपने अधिकार छीनने चाहिए। ये लाला जी के कथन थे। तो ये भी जो है एक तरीके से जो राष्ट्रीय घटनाएं घटित हो रही, राष्ट्रीय घटनाओं में कुछ और भी चीजें हैं, जैसे अब आप देखिए हिंदू धर्म का जो पुनरुत्थान है, हिंदू धर्म का पुनरुत्थान, पुनरुत्थान जो हुआ, ये जो पुनरुत्थान हुआ यह भी एक अद्वितीय योगदान रखता है। आप तमाम सारे उस समय के लीडर्स को ध्यान करिए, स्वामी दयानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती जी, स्वामी विवेकानंद, विवेकानंद, जैसे ही मैं नाम इनके याद कर रहा हूं, लिख रहा हूं, आपके मन में बहुत सारी चीजें याद आने लगी होंगी इनकी। बाल गंगाधर तिलक, इसके अलावा अरविंद घोष जी, अरविंद घोष, लाला जी, और जब लाला जी कह रहा हूं तो लाला लाजपत राय जी की बात हो रही है। इन सब के विचारों को आप देखिए, ये सब वो लोग हैं जिन्होंने अब ये इस, इसमें से धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन करता है, ये सामाजिक, धार्मिक और साथ साथ राजनीतिक सुधारवादी हैं ये सब, और ये हिंदू धर्म से बिलोंग करने वाले लोग हैं, उस पर विश्वास करने वाले लोग हैं। इनका कहना है कि पाश्चात्य शिक्षा एवं संस्कृति जो है, वेस्टर्न कल्चर और एजुकेशन जो है, ऐसा नहीं कि इन लोगों ने वेस्टर्न कल्चर और एजुकेशन को अपनाने या उसे पढ़ने या समझने का प्रयास नहीं किया, उसमें जो लिखी चीजें उसको अपनाने का प्रयास नहीं किया, लेकिन लेकिन पाश्चात्य शिक्षा एवं संस्कृति जो है उससे श्रेष्ठ जो है वो हमारा अपना संस्कृति और सभ्यता है। इस बात का इनको विश्वास है। हमारे पास जैसे आप कहेंगे सर हमने तो वहां की चीजों से रिफॉर्म किया है, भाई हमारे पास में जो फ्लावर पॉट है, हमारे पास में जो गुलदस्ता है, उसके ऊपर धूल जम गई है, स्वर्ण का गुलदस्ता है वो, सोने के गुलदस्ते पे धूल जम जाए तो हम उसे मटमैला गुलदस्ता थोड़ी कह देंगे, रहेगा तो तब भी वो सोने का ही गुलदस्ता। जरूरत थी तो उसे झाड़ने, पोंछने और साफ करके चमकाने की। उसके लिए जिस कपड़े का इस्तेमाल किया गया वो पाश्चात्य शिक्षा हो सकती है। तो वो कपड़ा जो है जिससे साफ किया जा रहा है बर्तन, वो कपड़ा क्या उस बर्तन की तुलना कर सकता है? नहीं कर सकता। यही बात यहां पे कही गई। नो डाउट हमने उसको एक्सेप्ट किया है, लेकिन हमें अपने धर्म, अपनी शिक्षा और अपनी संस्कृति में केवल सुधार लाने की आवश्यकता थी। तो यहां पर इनका जो विचार है, मैं आपको बता दूं, अरविंद घोष जी का इसमें एक शानदार कथन है। अरविंद घोष जी कहते हैं, स्वतंत्रता हमारे जीवन का उद्देश्य है और हिंदू धर्म हमारे इस उद्देश्य की पूर्ति करेगा। स्वतंत्रता हमारे जीवन का उद्देश्य है और हिंदू धर्म इस उद्देश्य, हिंदू धर्म से इस उद्देश्य को प्राप्त किया जा सकता है, प्राप्त किया जा सकता है। तो यह भी एक भावना थी। यह अरविंद घोष जी का कथन है, अरविंद घोष। ठीक है, समझ पा रहे हैं? तो यह भी एक कारण है जिससे कि एक जो नया विचार है वो आना शुरू हो जाता है। इसी में एनी बेसेंट जी भी एक बात कह रही हैं, एनी बेसेंट, इसी में इनका भी एक कथन है, इनका भी एक कहना है कि सारी हिंदू संस्कृति या सारी हिंदू प्रणाली पश्चिमी सभ्यता से बढ़कर है। सारी हिंदू प्रणाली पश्चिमी सभ्यता से बढ़कर है। तो ये भी एक बिलीव का कारण बना, इस तरीके के जो आ, मतलब बातें कही गई। इसके अलावा दूसरी भी कुछ राष्ट्रीय घटनाएं हैं और खुद इसमें अंग्रेज इन्वॉल्व हैं। अंग्रेजों की कुछ ऐसी हरकतें हैं जिसकी वजह से ये उग्र राष्ट्रवाद जो है जन्म लेता है। इससे हम 1896 से 97 और 1899 से 1900 के बीच में, 1896-97 और निन्यानवे से उन्नीस सौ, इसके बीच में महाराष्ट्र की स्थिति की बात करें, ये महाराष्ट्र इस दौरान तमाम सारी बीमारियों और महामारियों से गुजर रहा था। प्लेग, प्लेग जैसी जो बीमारी है, इसमें लाखों लोगों की मृत्यु हो गई, लाखों की मृत्यु। कुछ ही महीनों में प्लेग ने महाराष्ट्र के 0.6% लोगों को अपने अंदर कर लिया, कैप्चर कर लिया कुछ ही दिनों में। और सरकार ने इसके लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया, लाखों लोगों की मृत्यु होने के पश्चात भी कोई ठोस कदम नहीं उठाया। और आपको बता दूं कि शर्मनाक बात यह है कि प्लेग के लिए बनने वाली जो समिति थी, उस समिति के लोगों ने घरों में चेकअप करने के जाने के बहाने तमाम सारी बहनों माताओं के साथ अनैतिक कार्य किए। मतलब इसको हम कैसे कहें, जांच के नाम पर वस्त्र उतरवाए जाते थे। मतलब इस तरीके, जिस समय भयंकर महामारी है उस समय ये इनकी इतनी मति भ्रष्ट है, वहां अनाचार कर रहे हैं, अत्याचार कर रहे हैं जाकर के। और जब इन सब चीजों के बारे में तिलक ने अपने समाचार पत्र केसरी में, तिलक जी ने क्या किया, इसका उल्लेख किया। उल्लेख का मतलब उजागर किया कि ऐसी घटनाएं चल रही हैं, ये चल रहा है सर, आलोचना करी। अठारह सौ सत्तानवे में इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तार करके 18 महीने का कठोर कारावास दिया गया। उग्र राष्ट्रवाद नहीं पैदा होगा? अभी जिस समय मैं पढ़ा रहा हूं इसी समय तुम्हारे रेंगटे कांप जा रहे होंगे। आप सोचिए, आप सोच करके देखिए, अभी कुछ समय पहले किस तरीके की महामारी से हम लोग भी गुजरे हैं। अगर ऐसे में अगर हम विदेशी राष्ट्र के गुलाम हैं और विदेशी सरकार जो हमारे ऊपर शासन कर रही है, बाय द वे, अगर वो चेकअप के नाम पर हमारे घर में जाकर के इस तरीके का अत्याचार करती तो आप क्या करते? धर्मपंथी विचारधारा को अपनाते। और आपके लिए अगर इस तरीके की कोई चीज समाचार में दिखाई सुनाई जाती तो उस सुनाने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाता। इन सब घटनाओं से महाराष्ट्र के चापेकर बंधु, नाम बताइए जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके तीन चापेकर बंधुओं के नाम। उस समय प्लेग कमिश्नर हुआ करता था Walter Charles Rand, Walter Charles Rand. Chapekar बंधुओं ने इसकी हत्या कर दी। एक लेफ्टिनेंट था।
आयर आय आयरस्ट आयर्स्ट ऐसे करके लेफ्टिनेंट था ये। इसकी भी हत्या कर दी किन्होंने? चापेकर बंधुओं ने। चापेकर बंधु, विनायक दामोदर चापेकर का नाम सुना है? चापेकर बंधुओं ने इसकी हत्या कर दी। बाद में इनको पकड़ करके फांसी की सजा वगैरह दी गई। अठारह में इन्हीं अत्याचारों के खिलाफ पुणे के प्रतिष्ठित नाटू बंधुओं को गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर बिना मुकदमा चलाए उन्हें देश से निर्वासित कर दिया गया। अठारह छियानवे से लेकर के अठारह से लेकर के 1900 के बीच में भयंकर दुर्भिक्षु आया, भयंकर दुर्भिक्षु, अकाल। और इस अकाल के समय 90 लाख से अधिक लोग, 90 लाख से अधिक, और यह भी मैन मेड अकाल था, 90 लाख से अधिक लोग मर गए। सरकार कोई एक्टिवनेस नहीं दिखाती है, सरकार उपेक्षा करती रही इन सब चीजों का। और जब ये सब घटनाएं घटित होती चली गई तो प्रशासन से मोह भंग होना तय था, और तय और मोह भंग हुआ, विद्रोह की भावना जगी। लेकिन ये विद्रोह सशस्त्र नहीं होने वाला था, ये खींच लेने वाला, ये शासन के मुंह पर तमाचा मारने वाला विद्रोह यहां से शुरू होना शुरू होता है। 1899 में कलकत्ता कॉरपोरेशन जो एक्ट है उसका दुरुपयोग किया गया और कलकत्ता नगर निगम से तमाम सारे सदस्यों को जो है निकाल दिया गया। 1899 कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट दुरुपयोग किया गया और नगर निगम से नगर निगम से सदस्यों की संख्या कम कर दी गई और जानबूझ के कम करी गई। 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित करके भारत के विश्वविद्यालयों पर सरकारी नियंत्रण को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया गया। 1904 भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम का दुरुपयोग किया गया, उधर इसका दुरुपयोग किया गया। तो इस प्रकार के दुरुपयोगों से भी जो सरकार है उसके विरुद्ध कार्रवाई हुई। इसके अलावा उग्र राष्ट्रवाद के उदय में एक और कारण है, आत्मसम्मान आत्मसम्मान और आत्मविश्वास में वृद्धि, आत्मविश्वास में वृद्धि हुई भारतीयों के। और कभी-कभी जब हमारे खिलाफ कुछ काम होते हैं ना, तो हम और ज्यादा मोटिवेटेड हो जाते हैं, शायद उस समय ऐसा ही हुआ। राष्ट्रवादियों की जो अपील थी वो अपील अब इस अपील में कन्वर्ट हो गई कि अपनी शक्तियों को, अपनी विशेषताओं को, अपनी क्षमताओं को पहचानिए और ये गिड़गिड़ाहट छोड़िए। आजादी भीख में नहीं मिलेगी, आजादी भीख में नहीं मिलेगी, लड़िए इसके लिए, पहचानिए अपने आप को, आप श्रेष्ठ हैं, आप भारत हैं, आप श्रेष्ठ नेतृत्वकर्ता हैं, सब कुछ सारी श्रेष्ठता आपके अंदर है, फिर गिड़गिड़ाहट किस बात की। और ये आत्मविश्वास और इन सब चीजों में वृद्धि जो है, इसका महत्वपूर्ण कारण था शिक्षा। लोग राजनीतिक, राजनीतिक जो शिक्षा है उसमें अब इंटरेस्ट अधिक लेने लगे थे, समझने लगे थे। और जब आप राजनीति में इंटरेस्ट लेने लगे थे तब आपको समझ में आया था कि ब्रिटिशर्स किस तरीके की राजनीति हमारे साथ कर रहे हैं। लेकिन शिक्षा का एक रूप और भी था जिससे राष्ट्रवाद को बढ़ावा मिला, क्योंकि लोग शिक्षित हो रहे थे, क्योंकि लोग शिक्षित हो रहे थे और इन शिक्षित लोगों के लिए सरकार क्या कर रही थी? कुछ नहीं। सरकार ने इन शिक्षित वर्ग के लोगों के लिए रोजगार के अवसर कोई भी सृजन नहीं किए। लोग या तो बेरोजगार थे, इससे बेरोजगारी आई, या फिर कुछ लोग अर्ध बेरोजगार थे, शिक्षित थे और अर्ध बेरोजगार थे। अब आप सोचिए, योग्य हो और आपके पास में नौकरी या फिर कोई भी काम करने की चीज, चीजें ना हो, सरकार के कारणों भी। तो इन शिक्षित वर्ग के लोगों को जिनको नौकरियां मिलनी चाहिए थी, जिनको रोजगार के अवसर मिलने चाहिए थे, वो रोजगार के अवसर नहीं मिले। और क्योंकि ये रोजगार के अवसर नहीं मिले, इसलिए वो जो है मोल्ड हो गए राष्ट्रवाद की ओर, और उन्होंने राष्ट्रवाद का अच्छा उपयोग करके ब्रिटिशर्स के विरोध में कार्य किया। और कुछ तो अंग्रेज अधिकारी ऐसे आए जैसे कर्जन, कर्जन जैसे अधिकारी, कर्जन जैसे अधिकारी, इनकी नीतियां, इनकी पॉलिसीज उग्र राष्ट्रवाद को भड़काने के लिए पर्याप्त थीं। इस व्यक्ति ने भारत को राष्ट्र मानने से इनकार कर दिया, भारत को, भारत को राष्ट्र मानने से इनकार, मानने से इनकार किया। भारत राष्ट्र है ही नहीं, क्या राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद लगा रखा है।
कांग्रेस को इसने कहा, कांग्रेस के बारे में कहा, मन का उद्गार, मन का उद्गार निकालने वाली, निकालने वाली संस्था। और ये सब क्यों कहा होगा? क्योंकि पहले कांग्रेस जो थी वो क्या थी? उदारवादी थी। लोगों के मन में कुछ चीज़ आती थी, कांग्रेस के सदस्यों से जाकर कहते थे, कांग्रेस सदस्य सरकार से अपील करते थे, सरकार उसको टॉलरेट करती जाती थी, कांग्रेस के सदस्य वेट करते जाते थे और जो कांग्रेस से आके शिकायत करता था वो शांत हो जाता था, मन का उद्गार निकल गया। और इसीलिए कांग्रेस को लोग जो है सेफ्टी वॉल कहते हैं, ब्रिटिश सरकार का कहते रहे, ये कारण था। लेकिन जिस समय स्टैब्लिश किया गया शायद ऐसी चीज़ें नहीं थी, इसकी चीज़ें हमने क्लियर की आपको। तो ये जो उग्रवाद है, इस उग्रवाद की नीति ने जब अपना रुख पलटा तो इस दौरान जो अट्ठारह उन्नीस सौ पाँच से लेकर के 1919 तक का जो उग्र राष्ट्रवादियों का जो समय रहा, इसमें तमाम सारी राजनीतिक घटनाएं घटित हुई, तमाम सारी राजनीतिक घटनाएं घटित हुई, जिनमें आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, उग्र राष्ट्रवादी काल 1905 से 1919 में घटित होने वाली घटित होने वाली प्रमुख घटनाएं, प्रमुख राजनीतिक घटनाएं, अगर इस पे नजर डालेंगे तो वो कौन कौन सी हैं, कौन कौन सी लगती हैं आपको? बंगाल विभाजन लगता है कि नहीं? बंगाल विभाजन 1905, इसी के कारण स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन 1905, मुस्लिम लीग गठन 1906, सूरत सेशन, सूरत अधिवेशन 1907, ये सब इसी समय में ही घटित हो रही हैं। फिर दिखावे के लिए मार्ले मिंटो सुधार, इससे और ज्यादा स्थिति बिगड़ी 1909। दिल्ली दरबार, दिल्ली दरबार 1911, ये प्रथम विश्व युद्ध की घटनाएं, विश्व युद्ध के समय भारत में भी कुछ चीजें प्रेरित हुई 1914, 1914 से 16 के बीच में प्रथम विश्व युद्ध, हालांकि विश्व युद्ध 18 तक चला, कुछ घटनाएं भारत में भी घटित हुई इसके प्रभाव से। लखनऊ पैक्ट, लखनऊ पैक्ट 1916, 1916 में ही home rule home rule league, दो होम रूल लीग पढ़ेंगे हम लोग 1916 की ही। मॉन्टेग्यू घोषणा, मॉन्टेग्यू घोषणा 1917, घोषणा की बात हो रही है, सुधार तो 1919 में आया। फिर रॉलेट एक्ट, रॉलेट एक्ट 1919। ये प्रमुख तमाम सारी राष्ट्रवादी राजनीतिक घटनाएं जो इसी समय प्रेरित हुई, इस समय आई, घटित हुई, और इन घटनाओं ने आगे चल करके इस उग्र राष्ट्रवाद के विरोध में जो सारी चीजें हुई हैं, इन्हीं घटनाओं ने इन्हीं उग्र राष्ट्रवादियों को क्रांतिकारियों में परिवर्तित हो जाने के लिए मजबूर किया। इसीलिए आगे इन्हीं उग्र राष्ट्रवादियों का क्रांतिकारी स्वरूप आता है। फिर उन्हें कंट्रोल करने के लिए गांधी युग है, और फिर इन सब के संयोजन से अंततः भारत आजादी की ओर है। ये है स्थिति जिसमें हम लोगों को पढ़ना है। तो आज हमने यहां तक की सारी चीजें आपको बताई हैं। आगामी लेक्चर्स में हम इन सब चीजों के बारे में पढ़ रहे होंगे। ये अपने आप में अलग-अलग टॉपिक्स हैं, इन सब टॉपिक्स के बारे में हम, में हम आगे जो है वो पढ़ रहे होंगे। आशा करते हैं कि आज के जो ये बातें हमने आपको राष्ट्रवाद का जो उग्र रूप है उसके उदय होने का जो कारण समझाया वो आपके समझ में आया होगा। अब आगे आप, आप आगे तैयार होंगे इन जो राजनीतिक जो घटनाएं हैं उनको पढ़ने के लिए। मुलाकात करेंगे अगले सत्र में। इस लेक्चर की पीडीएफ आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड कर आसानी से पढ़िए। अपने बातों और विचारों और कुछ भी प्रश्न हो आपको तो आप यहां से करके हमसे पूछ सकते हैं। बैच फाइव में एडमिशन लेने के लिए विरद लाइव कोड का इस्तेमाल जरूर करें। इसी के साथ आज के इस सभा का हम समापन करते हैं। सभी लोगों को शुभकामनाएं देते हुए नमस्कार, धन्यवाद।